Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका JPSC PRE का एग्ज़ाम होने वाला है 17 मार्च को, उसी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइस, JPSC PRE का एग्ज़ाम कल आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ आज का दिन शेष है। तो आज मैं आप लोगों के लिए जीके जीएस के कुल 50 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 50 क्वेश्चंस में 45 क्वेश्चंस के आंसर्स के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा JPSC PRE की जो आप लोगों की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने का। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, मदन ए मास था कर, मुद्रा, भूमिदान या त्योहार। मदद ए मास क्या था यह आपको बताना है। मदद ए मास जो है ना, ये भूमिदान था। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हेमचंद्र विक्रमादित्य भारतीय इतिहास में किस नाम से जाने जाते हैं? पूरनमल, मालदेव, राणा सांगा, हेमू। हेमचंद्र विक्रमादित्य भारतीय इतिहास में हेमू के नाम से जाने जाते हैं। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, मुमताज महल का असली नाम क्या था? मुमताज महल का असली नाम, देखिए मुमताज महल का असली नाम था अर्जुमंद बानो बेगम। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी बच्चे और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, निम्न में से शाहजहां के किस पौत्र पौत्रों ने औरंगजेब की पुत्र पुत्रियों से वैवाहिक संबंध किए? ए और वी दोनों। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सिपिहर सिको दारा शिकोह का पुत्र, इज्जत बख्श मुराद का पुत्र। अगला क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन क्या है? अबुल फजल की मृत्यु इनमें से किसके कारण हुई थी? अबुल फजल की मृत्यु किसके कारण हुई थी? देखिए अबुल फजल की मृत्यु जो है ना शाहजादा सलीम के कारण हुई थी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, किसने कहा है कि हमें जर्जर वृक्ष के तने पर प्रहार करना चाहिए, शाखाएं तो स्वतः गिर जाएंगी, इसलिए मराठा ध्वज कृष्णा से सिंधु तक लहराना चाहिए। ये किसने कहा था? ये कहा था बाजीराव प्रथम ने। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा किला शिवाजी द्वारा सर्वप्रथम जीता गया था? कौन सा किला शिवाजी के द्वारा जीता गया था? शिवाजी के द्वारा तोरण किला जो है ना ये जीता गया था। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से किस किले में से राजा राम आठ वर्षों तक मुगलों के अधिकार में रहा? कोल्हापुर, सतारा, जिजी, पुरंदर। जिंजी। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किसने सम्राट बहादुर शाह द्वितीय के दो पुत्रों एवं एक पौत्र का कत्लेआम किया? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो इनका कत्लेआम किया था lieutenant Hudson. Option number C जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि ग्रहण की? शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण की थी? शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में ग्रहण की थी। अगला क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो देखिए पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ है ना सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी बच्चे, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। ये वाला क्वेश्चन तो हो गया है। ये वाला क्वेश्चन देखेगा, राजा बनाने वाले के नाम से जाने जाते थे। राजा बनाने वाले के नाम से कौन जाने जाते थे ये आपको बताना है। तो ये जाने जाते थे सैयद बंधु। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पार्टनोवा के युद्ध में हराया, ये कौन थे? सर आयत कूट। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी किन लोगों ने आरंभ की? यह आरंभ की थी Dutch. Option number V correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, सर्वप्रथम भारत से व्यापारिक संबंध रखने वाला यूरोपीय था? डच, पुर्तगाली, फ्रांसीसी, अंग्रेज।
सर्वप्रथम भारत से व्यापारिक संबंध रखने वाला यूरोपीय था पुर्तगाली। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, महाराजा रणजीत सिंह के राज की राजधानी क्या थी? महाराजा रणजीत सिंह के राज की राजधानी थी Lahore. Option number C correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? Khadak Singh. Option number V जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, सत्रह सौ तिरानवे के बंगाल रेगुलेशन का विशिष्ट लक्षण क्या था? सत्रह सौ तिरानवे के बंगाल रेगुलेशन का विशिष्ट लक्षण क्या था? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। उससे हिंदुओं और मुसलमानों की स्वीकृत विधियों को भी स्थान दिया गया था। सी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, ब्रिटिश द्वारा निम्नलिखित में से रैयतवाड़ी प्रथा लागू की गई। Bengal presidency, Madras presidency, Mumbai presidency, Mumbai एवं मद्रास प्रेसिडेंसी। बताइए क्या आंसर होगा? ब्रिटिश द्वारा बंबई एवं मद्रास प्रेसिडेंसी रैयतवाड़ी प्रथा लागू की गई थी। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन हमारा है, ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष भारतीय राजनैतिक विकास हेतु भारत को औपनिवेशिक दर्जा की घोषणा की? तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। उन्नीस सौ उनतीस। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग, और जो भी नए बच्चे जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला क्वेश्चन देखेगा, भू राजस्व की स्थायी बंदोबस्त एवं रैयतवाड़ी प्रणाली क्रमशः शुरू की गई। भू राजस्व की स्थायी बंदोबस्त एवं रैयतवाड़ी प्रणाली ये क्रमशः कहाँ से शुरू की गई? तो ये शुरू की गई थी बंगाल तथा मद्रास से। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कौन सी वस्तु का उत्पादन अंग्रेजी काल में नहीं होता था? कौन सी वस्तु का उत्पादन अंग्रेजी काल में नहीं होता था? अफीम का उत्पादन अंग्रेजी काल में नहीं होता, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल शासक कौन था? बहादुर शाह जफर, मोहम्मद शाह रंगीला, जहां शाह, जहांदर शाह, शाह आलम द्वितीय।
बहादुर शाह जफर। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? अवध का नवाब, हैदराबाद का निजाम, सी है पेशवा बाजीराव द्वितीय, डी है ट्रावनकोर का राजा। बताइए क्या आंसर होगा? सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? इस शासक का नाम था हैदराबाद का निजाम। तो ऑप्शन नंबर वी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है चार्ल्स वुड डिस्पैच को। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए एवं इंगित कीजिए कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। एक तरफ है लेखक, दूसरी तरफ है कृति। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं ये सुमेलित नहीं है। S C Bose the spring tiger. तो देखिए जो एच पी बोस है ना, एच पी बोस, अगर हम इनकी बात करें, सॉरी एस सी बोस, तो एस सी बोस की अगर हम बात करें तो इनकी जो द स्प्रिंग टाइगर है ये सुमेलित नहीं होगा, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, लॉयल मोहम्मडन ऑफ इंडिया नामक किताब किसकी रचना थी? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो ये रचना थी सर सैयद अहमद खां की। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, एनी बेसेंट ने गीता का अनुवाद अंग्रेजी भाषा में किस शीर्षक से किया था? एनी बेसेंट ने गीता का अनुवाद अंग्रेजी भाषा में किस शीर्षक से किया था, यह आपको बताना है। The Lord song. तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा, आनंद मठ के लेखक हैं रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र, अरविंदो घोष, राजा राम मोहन राय। आनंद मठ के लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किसे मुंह बंद करने वाला अधिनियम कहा जाता है? मुंह बंद करने वाला अधिनियम किसे कहा जाता है? वर्नाक्यूलर प्रेस अधिनियम 1878। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, the economic history of India के लेखक कौन है? Dadabhai Naoroji, Smith, R C Dutt, Malthus. The economic history of India के लेखक कौन है यह आपको बताना है। इसके लेखक हैं आर सी दत्त। तो जो बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है?
निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसमें देखिए सी वाला जो ऑप्शन है आपका गोपाल कृष्ण गोखले, बॉम्बे क्रॉनिकल, ये सही नहीं होगा जोड़ा। अगला क्वेश्चन क्या है, भारत में प्रिंटिंग प्रेस किसने और कब शुरू की? भारत में प्रिंटिंग प्रेस किसने और कब शुरू की? ये शुरू की गई थी पुर्तगालियों के द्वारा 1550 ईस्वी में। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ है संगठन, दूसरी तरफ है संस्थापक। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऑल इंडिया किसान सभा महात्मा गांधी, ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, चंपारण संदर्भ सॉरी चंपारण संघर्ष में निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी का साथ दिया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए। राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा ने साथ दिया था। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित स्थानों में से कहां महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह प्रारंभ किया? महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह प्रारंभ किया चंपारण। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, मोपला आंदोलन 1921 ये कहाँ हुआ था? तो मोपला आंदोलन 1921 कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था मालाबार में। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा, इनमें से कौन 1930 के दशक में किसान सभा आंदोलन से सक्रिय रूप से जुड़े थे? स्वामी सहजानंद। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसका संबंध सनातन आदिवासी महासभा से है? किसका संबंध सनातन आदिवासी महासभा से है, यह आपको बताना है। थेवल ओराव। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किसने की थी? 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी सहजानंद सरस्वती के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित को उनके संगठन के आधार पर क्रमवार सजाइए। तो देखिए डी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। कैसे? बॉम्बे एसोसिएशन, इसके बाद इंडियन लीग, इसके बाद इंडियन एसोसिएशन, फिर मद्रास महाजन सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन हमारे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादी युग में भारतीय ग्लैडस्टोन की उपाधि किसे दी गई थी? गोपाल कृष्ण गोखले, दादाभाई नौरोजी, मोतीलाल नेहरू, फिरोज शाह मेहता।
जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाए, दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा सबसे पहले कहाँ की? कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा सबसे पहले कहाँ पर की थी, ये आपको बताना है। लाहौर। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उपरोक्त कथनों में कौन सा सही है या नहीं सही है ये आपको बताना है। वैसे तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दूसरा और तीसरा, ये वाला और ये वाला। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग दोनों ने लखनऊ में 1916 ईस्वी में अधिवेशन किए तथा लखनऊ समझौता संपन्न किया। अगला क्वेश्चन देखेगा, कांग्रेस की स्थापना की थी, कांग्रेस की स्थापना की थी A O Hume, W C Banerjee, S N Banerjee, Firoz Shah Mehta. Congress की स्थापना की थी A O Hume, option number A जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, 1927 की ब्रुसेल्स कांग्रेस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो इसका प्रतिनिधित्व जो है ना जे एल नेहरू के द्वारा किया गया, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, आधुनिक भारत के इतिहास की निम्नलिखित घटनाओं के को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, निम्नलिखित में सही कोड का चयन कीजिए। बस ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, इसको छोड़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत में होम रूल आंदोलन किसने चलाया? होम रूल आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था भारत में? तो ये चलाया गया था option number A Annie Besant व वीजी तिलक के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा, बारीन्द्र कुमार घोष के क्रियाकलापों में एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया, किसने जन्म दिया था? अनुशीलन समिति ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें हम लोगों ने JPSC PRE 2024 की परीक्षा के लिए कुल 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। 50 में आपको 45 क्वेश्चंस के सही जवाब बताने थे, तो आप लोगों ने 50 में कितने क्वेश्चंस के सही जवाब बताए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।